हमने पिछली कक्षाओं में बहुपदों का विभाजन सीखा था। क्या आपको याद है कि विभाजन कैसे किया जाता था? चलिए एक उदाहरण की मदद से याद कर लेते हैं कि विभाजन की प्रक्रिया क्या थी। मान लीजिए कि px बराबर x plus three x square minus one को gx बराबर वन प्लस एक्स से भाग करना हो तो पहले चरण में हम बहुपद को मानक रूप में लिखेंगे, यानी कि हमें बहुपद का घात घटाते हुए क्रम में लिखना होगा। जैसे कि px में दो सबसे बड़ी घात है, इसलिए हम थ्री एक्स स्क्वायर को पहले लिखेंगे। उसके बाद x आएगा, जिसका घात एक है, और उसके बाद माइनस वन आएगा, जिसमें x की घात शून्य है। तो अब px का मानक रूप px बराबर three x square plus x minus one आ जाएगा। इसी प्रकार gx का मानक रूप x plus one आ जाएगा। अब हम px को gx से विभाजित करेंगे। चूँकि हमें भागफल का पहला पद नहीं पता है तो हम दूसरे स्टेप में भागफल का पहला पद निकालेंगे। उसके लिए हम भाज्य के पहले पद को भाजक के पहले पद से विभाजित करेंगे। तो यहाँ से हमें मिलेगा three x square by x. चूँकि x अंश और हर दोनों में है तो यह कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से हमारे पास थ्री एक्स आ जाएगा, जो कि भागफल का पहला पद होगा। अब हम तीसरे स्टेप में देखेंगे कि आगे क्या करना है। अब हम भागफल के पहले पद को भाजक से गुणा करके यहाँ नीचे लिखेंगे तो हमें three x square plus three x मिल जाएगा। अब हम इन दोनों का घटा करेंगे, मतलब सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर प्लस का साइन है तो इसे हम माइनस कर देंगे, और अगर माइनस का साइन है तो उसे प्लस कर देंगे। जैसे कि यहाँ पर प्लस का साइन है तो उसे माइनस कर देंगे, और यहाँ भी प्लस का साइन है तो इसे भी माइनस कर देंगे। अब पहले दोनों पदों को एक दूसरे से घटाने पर हमें शून्य मिलेगा और दूसरे पदों को घटाने पर हमें माइनस टू एक्स मिल जाएगा और माइनस वन ऐसे ही लिख दिया जाएगा, जिससे हम minus two x minus one शेषफल में मिल जाएगा। अब हम शेषफल minus two x minus one को नया भाज्य कंसिडर करेंगे और x plus one से विभाजित कर देंगे। अब हम चौथे स्टेप में देखेंगे, जिसमें हमें दूसरे स्टेप को रिपीट करना है। नए भाज्य का पहले पद को भाजक के पहले पद से विभाजित करेंगे और यहाँ से हमें minus two x by x मिल जाएगा, जिसे हल करने पर हमें माइनस टू मिलेगा, जो कि भागफल का दूसरा पद है। अब हम पांचवा स्टेप देखेंगे।
अब हम भागफल के दूसरे पद को भाजक से मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ नीचे लिख देंगे। तो मल्टीप्लिकेशन करने पर हमें minus two x minus two मिलेगा। अब हम इसे घटाएँगे तो माइनस प्लस में चेंज हो जाएगा और हमें वन मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि शेषफल का घात शून्य है और भाजक का घात एक है, इसलिए हम कह सकते हैं कि शेषफल की घात छोटी है भाजक की घात से। और यहाँ से हमें भागफल थ्री एक्स माइनस टू मिल जाएगा और शेषफल वन मिल जाएगा। और हमें पता है कि three x square plus x minus one भाज्य है और x plus वन भाजक। तो हम कह सकते हैं कि भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल होता है। अब आप घर पर इस इक्वेशन के आरएचएस को सॉल्व करके देखिएगा कि यह एलएचएस के इक्वल है या नहीं। अब हमने बहुपद को विभाजित करना सीख लिया है और यह भी देख लिया है कि भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल होता है। धन्यवाद।